नमो नमः। sanskrit nidhi चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज के वीडियो में हम RPSC Sanskrit college lecturer के पाठ्यक्रम में निर्धारित brahmi lipi और ashok ke abhilekh इस विषय से संबंधित कुछ परीक्षोपयोगी महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन देखेंगे। और यह जो विषय है वो नेट और सेट के लिए भी उसी प्रकार से महत्वपूर्ण है। तो आइए देखते हैं कुछ प्रश्न। पहला प्रश्न है, प्राचीन भारतीय लिपि है brahmi lipi. प्राचीन भारतीय अभिलेखों में प्रयुक्त लिपि है ब्राह्मी तथा खरोष्टी लिपि। तो प्राचीन जो भारतीय अभिलेख हैं उसमें इन दोनों ही लिपियों का प्रयोग हुआ है, ब्राह्मी और खरोष्टी लिपि। खरोष्टी लिपि को अन्य किस नाम से जाना जाता है? गांधारी लिपि। खरोष्टी लिपि को गांधारी लिपि भी कहा जाता है। लिपि अनुसंधान के प्रारंभिक अनुसंधानकर्ता थे, अर्थात लिपि अनुसंधान, लिपि का जो शोध किया था लिपियों के विषय में, उसमें प्रारंभिक शोधकर्ता कौन थे? तो इसमें नाम आता है जेम्स प्रिंसेप का। जेम्स प्रिंसेप ने brahmi lipi की उत्पत्ति मानी है यूनानी लिपि से। इनके अनुसार brahmi lipi की जो उत्पत्ति हुई है वह यूनानी लिपि से हुई है। कनिंघम के अनुसार brahmi lipi की उत्पत्ति आर्य मूल से हुई है। brahmi lipi के उत्पत्ति के अनेक सिद्धांत हैं, उनमें जो जेम्स प्रिंसेप है उनके अनुसार इस लिपि की उत्पत्ति यूनानी लिपि से हुई है। कनिंघम के अनुसार आर्य मूल से इसकी उत्पत्ति हुई है। वेनर और व्यूलर ने ब्राह्मी की उत्पत्ति मानी है उत्तर सामी लिपि से। यहाँ पर एक और नाम आ गया है वेनर और व्यूलर, तो इन्होंने ब्राह्मी की उत्पत्ति मानी है उत्तर सामी लिपि से। तो अगर आप कॉलेज लेक्चरर से संबंधित अन्य विषयों से संबंधित भी प्रश्नों की श्रृंखला देखना चाहते हैं तो आपको इसी चैनल पर प्लेलिस्ट में जाकर आप RPSC college lecturer की प्लेलिस्ट देखिए, वहां पर आपको अन्य प्रश्नों की श्रृंखला भी मिलेगी। इसके अतिरिक्त वहां पर राजस्थान के जो संस्कृत आधुनिक विद्वान हैं उससे संबंधित वीडियो भी मिलेंगे, तो अगर आप उनको देखना चाहते हैं तो वहां जाकर देख सकते हैं। और इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको उसका link भी मिल जाएगा। अगला प्रश्न है, brahmi lipi की शैलियां हैं। brahmi lipi की शैली कितनी है, अर्थात वो कितनी शैलियों में लिखी जाती है, किस प्रकार से लिखी जाती है। तो इसकी दो शैलियां हैं, दक्षिण और उत्तर भारतीय। अर्थात दक्षिण भारत में ये किसी अलग तरह से लिखी जाती है और उत्तर भारत में अलग शैली में लिखी जाती है।
आधुनिक देवनागरी लिपि का प्राचीन रूप है brahmi lipi. जो अभी जो हम देवनागरी लिपि का जो प्रयोग करते हैं संस्कृत, हिंदी, इन सभी के लिए प्रत्येक भाषा को लिखने के लिए किसी ना किसी लिपि की आवश्यकता होती है। तो जो संस्कृत भाषा है, हिंदी भाषा है, वे सब देवनागरी लिपि में लिखी जाती हैं। तो इसी देवनागरी लिपि का प्राचीन रूप क्या है? brahmi lipi. अशोक कालीन brahmi lipi के पठन में मुख्य भूमिका रही है। अर्थात अशोक के समय की जो brahmi lipi रही है उसके पठन में, उसको पढ़ने में मुख्य भूमिका रही है जेम्स प्रिंसेप की, जिन्होंने 1837 ईस्वी में ये सफलता प्राप्त की थी। सबसे पहले इन्होंने ही इसका अध्ययन किया था। अशोक के अभिलेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा? जेम्स प्रिंसेप ने। तो अशोक से संबंधित शोध से संबंधित जो भी कोई उत्तर होगा वो जेम्स प्रिंसेप का ही होगा। अशोक के प्रमुख स्तंभ लेख हैं 7। प्रमुख जो अशोक के स्तंभ लेख हैं वो 7 माने गए हैं। अशोक का भाब्रू शिलालेख स्थित है। कहाँ पर स्थित है ये? बैराट, जयपुर में। जयपुर कहाँ है? राजस्थान में। और ये एक लघु शिलालेख है। किसके अंतर्गत आता है ये? लघु शिलालेख। शाहबाजगढ़ी एवं मानसेहरा अभिलेख किस लिपि में है? खरोष्ठी लिपि में ये दोनों लिखे गए हैं। और ये दोनों ही शाहबाजगढ़ी और मानसेहरा दोनों ही अभिलेख कहाँ से प्राप्त हुए हैं? पाकिस्तान से प्राप्त हुए हैं। और किस श्रेणी में आते हैं ये? बृहद शिलालेख की श्रेणी में। तो अशोक के जितने भी अभिलेख हैं उनमें से सिर्फ ये दो शिलालेख हैं, शाहबाजगढ़ी और मानसेहरा, जो कि पाकिस्तान से प्राप्त हुए हैं। ये दो ही शिलालेख ऐसे हैं जो खरोष्ठी लिपि में प्राप्त हैं, अन्य सभी शिलालेख brahmi lipi में हैं। दो शिलालेख और हैं जो आर्माइक में भी लिखे गए हैं। अगला प्रश्न है, पियदस्सी राजा यह उल्लेख प्राप्त होता है। तो ये हमें अशोक के अभिलेखों से प्राप्त होता है, पियदस्सी राजा, इस प्रकार का उल्लेख प्राप्त होता है। अगला प्रश्न है, देवानाम प्रिय शब्द प्रयुक्त हुआ है अशोक के लिए। देवानाम प्रिय यह शब्द अशोक के लिए प्राप्त हुआ है और अशोक के अभिलेखों में हमें यह दृष्टिगोचर होता है। कलिंग युद्ध का उल्लेख है। कलिंग युद्ध का उल्लेख जो कि अत्यंत महत्वपूर्ण है, ये हमें अशोक के 13वें शिलालेख में प्राप्त होता है। जीव हत्या पर प्रतिबंध, यह उल्लेख प्राप्त है प्रथम शिलालेख में।
इस शिलालेख में ये लिखा हुआ है कि जीव हत्या पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध लगा दिया गया है। धम्म महामात्रों की नियुक्ति वर्णित है पंचम शिलालेख में। अगला प्रश्न है, स्तंभ लेखों की संख्या है। स्तंभ लेख कितने हैं? 7, और ये 6 विभिन्न स्थानों से प्राप्त हुए हैं। 7 स्तंभ लेख संख्या में 7 हैं, किंतु जहां से ये प्राप्त हुए हैं वे स्थान है 6। 6 स्थानों से ये 7 स्तंभ लेख प्राप्त हुए हैं। ये जो 7 स्तंभ लेख प्राप्त हुए हैं ये किन किन 6 स्थानों से प्राप्त हुए हैं? दिल्ली, मेरठ, दिल्ली, टोपरा, लोरिया अरईराज, लोरिया नंदनगढ़, रामपुरवा तथा प्रयाग। अब दिल्ली, मेरठ, दिल्ली, टोपरा, ये जो दो अभिलेख हैं इनमें से जो ये पहला अभिलेख है ये पहले मेरठ में था और वहां से एक शासक था फिरोज शाह तुगलक, उसके द्वारा दिल्ली लाया गया। इसी प्रकार जो टोपरा अभिलेख था ये भी टोपरा नामक स्थान से दिल्ली लाया गया, तो इसलिए इनको दिल्ली मेरठ, दिल्ली टोपरा इस प्रकार के नाम से जानते हैं। इसके अतिरिक्त लोरिया अरईराज, लोरिया नंदनगढ़, रामपुरवा और प्रयाग, इस प्रकार ये 6 स्थानों से ये 7 स्तंभ लेख प्राप्त हुए हैं। अशोक का सबसे छोटा अभिलेख है। अशोक का सबसे छोटा अभिलेख कौन सा है? रुम्मिनदेई अभिलेख, और ये एक स्तंभ लेख है, लघु स्तंभ लेख। अशोक के जितने भी अभिलेख हैं वे सब बृहद लघु बृहद लघु इस प्रकार से दो भागों में विभक्त हैं। तो ये जो है रुम्मिनदेई अभिलेख ये लघु स्तंभ लेख के अंतर्गत आता है। टोपरा व मेरठ अभिलेख को किस शासक द्वारा दिल्ली लाया गया? तो टोपरा और मेरठ हमने ऊपर देखा, दिल्ली मेरठ, दिल्ली टोपरा, तो ये दोनों अभिलेख कौन सा शासक दिल्ली लाया? तो फिरोज शाह तुगलक के द्वारा ये दिल्ली लाए गए। अशोक के अभिलेखों की भाषा है प्राकृत भाषा। यहाँ पर ध्यान रखिएगा, भाषा जब पूछी जाएगी तो आपको बताना है प्राकृत भाषा, और लिपि जब पूछी जाएगी तो ब्राह्मी, अधिकांशतः ब्राह्मी, और जो पाकिस्तान से दो अभिलेख प्राप्त हुए हैं शाहबाजगढ़ी और मानसेहरा, उन दो की जो लिपि है वो है खरोष्टी लिपि। अशोक के शिलालेखों में सामान्यतः प्रयुक्त नाम है। तो अशोक के शिलालेखों में मुख्य रूप से सामान्य रूप से जो नाम प्रयुक्त हुआ है वो है प्रियदर्शी। तो ये थे कुछ प्रश्न brahmi lipi और ashokkeabhilekh से संबंधित। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए विषय के साथ। जय तु संस्कृतम।